नमस्काल सिक्षार्थियों, मैं धीरेन नातिवारी अर्थ सास्त प्रवक्ता जवाहर नोदे विद्याले कानपूर दिहात। आज की इस क्लास में सूक्ष मर्शास्त के एक अत्याधिक महत्पूर और रोमान्चिकारी चैप्टर प्रतिस्प्रधारहित बाजार के बारे में हम पढ़ रहे हैं। शिक्षार्थियों यह दूसरा भाग है, आज की इस पर्टिकुलर क्लास में हम एक अधिकारी तथा पूर प्रतियोगता के मध्य अंतर्स पस्ट करेंगे और साथ ही हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से उत्पादन बंद बिंदू निधारित होता है। जहां तक अंतर की बात है तो अगर हम देखें सबसे पहला अंतर तो विक्रेताओं की संख्या को लेकर होता है और विक्रेताओं की संख्या कि अगर हम बात करते हैं तो वास्तों में पूर प्रतियोगता के अंतरगत विक्रेताओं तथा विक्रेताओं की अधिक संख्या हो को बढ़ा घटा कर बाजार को प्रभावित करने में सक्च्छम होता है, जब कि अगर हम एक आधिकारी की तरब चलते हैं, तो एक आधिकारी एक मात-विक्रेटा होता है और बहुत सारे क्रेटादें उसकी सामने होते हैं। यहां पर अगर हम विक्रेटा की बात करते तो वास्तों में वह एक मात विक्रेता है और साथ ही वह ऐसी बस्तू को विक्रे कर रहा है जिसकी प्रतिस्थापन बाजार में बिल्कुल उपलब नहीं है अगर हम अंतर के आधार की बात करें तो दूसरा अंतर हम आवा गमन की सुविधा के आधार पर करेंगे आवा गमन की सुविधा जहां तक पुल प्रतियोगिता में हैं पुल प्रतियोगिता में कोई भी फर्म आ सकती है कोई भी फर्म जा सकती है किसी भी प्रकार की कोई रुकावट नहीं पाई जाती है जबकि एकाधिकारी के संदर्व में किसी भी नई फर्म का एंट्री या प्रिवेश संभो नहीं है जैसे ही कोई नई फर्म प्रिवेश करती है तो हम देखते हैं कि एकाधिकारी समाप्त हो जाता है उत्पादन का अगर हम सभाव की बात करें तो जो बस्तु उत्पादित होती है पुर्पृतियों की ताय में वो समरूप होती है एक समान होती है रूप, रंग, आकृति, गुड, इत्यादी से एक समान बस्तु को ही सभी विक्रेता को बेचना होता है जबकि अगर हम एक अधिकारी की बात करें तो यहां पर कीमत बिभेद भी संभो है वास्तों में एक अधिकारी अपनी एक वस्तु को अलग-अलग कीमत पर अलग-अलग विक्रेताओं को बेच सकता है इसके बारे में भी हम बहुत डीटेल में पढ़ने जा रहे हैं मांग-वक्र का अगर हम सभाव की बात करते हैं तो एक अधिकारी और पूल पृट विक्रेताओं को मांग-वक्र में भी काफी अंतर पायजाता है जहां तक पूल प्रीचियोगी फर्म के मांग-वक्र की बात है तो यहाँ पर कीमत का सुईकारक होने की कारण परतेक फर्म के पास एक ऐसा मांगवक्र प्राप्ट होता है जो कि एक सक्ष के समारांतर एक सरल रिखा सीधी रिखा के रुप में होता है जबकि एकाधिकारी का जो मांगवक्र है उमांग का नियम लागू होने के कारण बस्तु की मांग बेलोजदार होने के कारण बाएं से दाएं नीचे की और जुका हुआ होता है कीमत निधारकी जहां तक छमता की बात है तो यहां पर उद्योग कीमत का निधारक होता है दीरकालिक संतूलन की बात करें तो दीरकालीन संतूलन की अवस्था में पूर्प्रतियोगी फर्म को सामान निलाब ही मिलेगा जबकि एकाधिकारी को असमान निलाब मिलेगा प्रिशिक्षो वास्तों में एकाधिकारी और पूर्ण पृत्योगता के अंदर जो भी अंतर हैं ये बार-बार हर परिक्षा में आप जो पूछे जाते हैं इसलिए इसको हम डिटेल में भी एक के बाद एक सारे बिंदूं को रेखा चित्रों के माध्यम से भी समझाएंगे जहां तक साधनों के प्रवाह की बात है पूर्ण पृत्योगता में फ्री फ्लो आफ फ्री मोबिलिटी आफ फैक्टर्स प्रड़क्षन पाए जाता है उत्पादन के सभी साधन पूर्वाग पूर्त या प्रवाहित होते हैं जबकि बिक्रेता एक ही है एकाधिकारी के संदर्व में तो अगर आपको रोजगार चाहिए तो उसी एक ही बिक्रेता के पास आपको जाना होता है तो यहाँ पे संसाधनों का प्रवाह भी रुका हुआ होता है प्रतिबंधित होता है संसाधनों का अनुकूलतम अगरम प्रियोग की बात करें तो पूर्व प्रतियोगता के अंतरगत संसाधनों का अनुकूलतम प्रियोग होता है और यह प्रियोग हम अभी रिखाचित्र के माध्यम से दिखाएंगे कि किस प्रकार निउन्तम कीमत और निउन्तम आउसत लागत पर पूर प्रतियोगिता के अंतरगत अधिक्तम उत्पादन की मात्रा प्रेताओं के पास उपलब्ध होती है जिससे हम कह सकते हैं संसाधनों का अधिक्तम और अनकूलतम प्रियोग पूर प्रतियोगिता में ही सम्भ हो है जहां तक यहां आगर हम एक अधिकारी की बात करें तो यहां पर भोकता तथा संसाधनों का सोशर होने के गुंजाईस होती है काऱ ये है कि संतूलन के बिंदू पर यहाँ पर वो लाव को ही ध्यार में रखते हुए संतूलनी श्थापित करता है और वो है उतनी ही मात्रा बेचता है जिस पर उसकी सीमान आगम शीमान लागत के बराबर हो जाती है इस ऐसी अवस्ता में उसकी ओसत लागत ओसत आगम से कम होने की कारल उसे लाग मिलता है अगर हम कल्यार कारी उद्देश की बात करें तो यहां हम देखते हैं किस प्रकार यहां पर पूर्ड प्रतियोगिता में कल्यार कारी सुरुआओ पाया जाता है जबकि अगर हम एका धिकारी की बात करेंगे कल्यार कारी कारियों की कमी पाई जाती है प्यारे बचों पूर्ड प्रतियोगिता एवं एका धिकारी का मांगवक्र जहां तक मैंने भी आपको बताया कि मांगवक्र की बात है तो अगर हम पूर्ड पृत्योगता की बात करते हैं तो पूर्ड पृत्योगी फर्म की मांगवक देखा जाएगा तो कीमत वो द्योग ने निर्धारित की है और इस कीमत पर आप चाहे जितनी मात्र अपनी बस्तु की बेश सकते हैं पूर्ड पृत्योगी तथा एका धिकारी का मांगवक अगर हम मांगवक की बात करते हैं तो वास्तों में पूर्ड पृत्योगी फर्म के पास कीमत निर्धारित हो के आता है और इस कीमत पर वो चाहे जितनी मात्रा को बेश सकता है ऐसी अवस्ता में उसके समक्ष जो मांगवक आता है स्लाइड पर आप देख सकते हैं कि एक सीधी सरल रेखा के रूप में पाया जाता है जहाँ एक बार दस रुपे कीमत निर्धारित हो गई इस दस रुपे कीमत पर ये फर्म चाहे जितनी मात्रा को बेचना चाहे बेश सकती है इसके बाद अगर हम एक अधिकारी की बात करते हैं तो एक अधिकारी का मांगवक बाएं से दाएं नीचे की ओर जुका हुआ है ऐसी स्थिती में अगर एक अधिकारी को अपनी बस्तू की अधिक इकाई को बेचना है तो उसे अपनी बस्तू की कीमत को कम करना पड़ेगा अधिक काई को या तो existing जो वर्तमान में उसके भूगता है उनको अधिक मात्रा में प्रेरीत करके बेचना चाहता है ऐसी अवस्ता में उसे कीमत कम करना पड़ेगा अगर वो चाहता है कि नए customers उसको खरीदें उसकी बस्तू को खरीदें तब भी उसको अपनी बस्तू की कीमत को कम करना पड़ेगा तो मांग का नियम लागू होने के कारण प्रतेक एक अधिकारी के समक्ष जो मांगवक्र होता है वो बाएं सिदाएं नीचे की और जुका होता है स्लाइड में आप हरे रंग की रिखा देख रहे हैं जिसमें हम एयार वक्र बनाया है यही एयार वक्र यही औस तागम वक्र एक अधिकारी का मांगवक्र होता है तो जब हम मांगवक्र की तुल्ला करेंगे तो यहां पर हम देखते हैं कि पूर्तिया लोसील मांगवक्र है पूर्पतियोगता के संदर में जबकि यहां पर हम एक अधिकारी के संदर में देखते हैं कि मांग का वक्र जो है वो बेलोजदार है ऐसा इसलिए है को कि यहां पर उसके एक ही विक्रेता है जबकि पूर्व प्रतियोगता में विक्रेताओं की संख्या अत्यधिक है इसके बाद दीरकालिन अगर संतूलन की हम बात करते हैं तो बाई तरफ जो ब्लैक कलर में आप देख रहे हैं डाइग्राम इस डाइग्राम में हमने पूर्व प्रतियोगता का दीरकालिन संतूलन दिखाया है लाँग रण AC, LAC, LMC, LONG RUN AC और MC काव है साथि LAR और LMR वक्र जो है वो लाँग रण एवरेज और रेविन्यू करव है पूर्व प्रतियोगता काव ऐसी स्थिति में हम देखते हैं संतूलन की स्थिति में AC और MC जहां पर देखे हैं E बिंदू पर काट रहे हैं तो इस स्थिति में, संतुलन के स्थिति में इसकी कीमत, औसत लागत और औसत आगम तीनों चीजे समान है। जबकि हम यही संतुलन एकाधिकारी के संदर्ब में देखते हैं तो हम पाते हैं कि वह बिंदू जहां पर एकाधिकारी का सीमान्त आगम वक्र, सीमान्त लागत वक्र को काट रहा है, उस बिंदू से अगर हम परिपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, एक्स एक्सिस पे और वाई मिल रहा है, तो दिरकाल में एकाधिकारी को असमान इलाब मिल रहा है, और दिरकाल में ही पूर्पतियोंगी फर्म को सामान इलाब मिल रहा है, जहां तक संसाधनों के अनकूलतम प्रियोक की बात है, यह बहुत ही महतपूर टॉपिक माना जाता है, और अक्सर इसमें बच् गर आप देखेंगे तो पूर्ण प्रत्योगी फॉर्म का दिरकालिन-संतूलन है, गर remember if आप देखते हैं तो एक अधिकारी फॉर्म का दिरकाली संतूलन है और इन दोनों ही रेख़ाओं को हमने मर्ज करके समाहित करके रेखाओं कर एक ढूसरा डाइग्राम बनाया है जो सेंटर में बना हुआ है, बड़े साइट आकार का भी है, इसके अंदर हमने दोनों के तुलनात्म कद्धिन को दिखाने की कोशिस किये, पिसक्षार्थियों, जहां तक पूर्ड प्रत्योगी का दीरकालीन संतूलन है, हम भी हमने आपको बताया है कि संतूलन बिंदू पर यहां पे आप देख रहे हैं कि किस प्रकार इनका AR, AC के बराबर है, और साथ ही MR, MC के भी बराबर है, यहां पे अगर हम देखते हैं इसको, लेकिन अगर हम एकाधिकारी की बात करते हैं, तो संतूलन बिंदू पर एकाधिकारी का MC, MR के तो बराबर है, लेकिन इस बिंदू उसे अगर हम perpetual draw करें तो हम पाते हैं कि A.C. A.R. से कम है यान D.L. अधिक है तो संतुलन बिंदू पर एका धीकारी का धीर आगम तो संतुलन बिंदू के संतुलन बिंदू दिर काल में पूर प्रतियोगी फर्म का आगम तो संतुलन बिंदूू अब अगर हम इन दोनों रिखाचित्रों को मिला करके एक नई रिखाचित बनाते हैं तो अब आप नीचे आजाएए बड़े वाले रिखाचित्र में, यहां हम देखते हैं कि LMR जो वक्र है वो सीमान्त आगम वक्र है एक अधिकारी का, LARM जो वक्र है वो औसत आगम वक्र है एक अधिकारी का, जबकि उपर आप देखेंगे जो औरेंज कलर में दो लाइने हैं, औसत लागत और सीमान्त लागत वक्र है, अगर हम इन दोनों को तुल्ला करते हैं तो पूर्प्रत्योगी फर्म का संतूलन उस बिंदू पर है जहां पर AC-MC को इंटरसेक्ट कर रहा है जहां पर MC-AC के बराबर है और हमें ये जानकारी है कि MC-AC को उसके निउन्तम बिंदू पर ही काटता है ऐसी स्थिति में हम ये कह सकते हैं कि पूर्प्रत्योगी फर्म का संतूलन उस बिंदू पर हो रहा है जहां पर और आगम निउन्तम है जबकि अगर हम संतूलन की बात करते हैं तो MCMR जो मोनोपोली का है वो नीचे EM बिंदू पर काट रहा है यहां से पर्पेंडिकलर ड्रॉ करके अगर हम देखते हैं तो इसकी कीमत भी जादा है और OPM कीमत वसूल रहा है और OPP कीमत है पूर्प्रत्योगी फर्म का तो हम देखते हैं कि पूर्प्रत्योगी फर्म कम कीमत पर अधिक मात्रा को बाजार में प्रस्तूत करने में सच्छम है जबकि एका अधिकारी के समक्ष संतूलन बिंदू पर उसको अपना लाप को अधिक्तम करना है इस लाप के अधिक्तमी करण करने के कारण उसका ARAC से अधिक है और परिग्राम सुरूफ हरे रंग का जो एरिया है वो असमान लाप का इंडिकेटर है जहां तक संसाधनों के अनकूलतम प्रियोग की बात है पूर्प्रत्योगिता में कम कीमत और कम लागत पर अधिक बस्तू की मात्रा उपलब्द होती है जबकि एका अधिकार का संतूलन उस बिंदू पर होता है जो कि फर्म का अनकूलतम आकार नहीं है क्योंकि फर्मका अनकूलतम आकार उस बिंदू को कहते हैं जहां MCAC को इंटरसेक करते हैं, MCAC को काटती है आप देखिए हरे रंक का जो डाइग्राम है, बाही तरफ वो पूर्प्रत्योगिता के इंटरसेक्ट कर रही है इसका मतलब है कि यह फर्म का अनुकूल का माकार है यानि कि नियुन्तम लागत पे फर्म यहां बस्तू को उत्पादिक करने में सक्षम है साथ ही इस फर्म को सामान इलाब मिल रहा है जबकि अगर हम दाई तरफ देखते हैं एकाधिकारी का संतूलन तो एकाधिकारी के संतूलन की स्थिती में MCMR तो E बिंदू पर इक्वल है लेकिन आप देखेंगे कि इस बिंदू पर AR जो है वो AC से अधीक है तो हरे रंग का एरिया जो है वो आपका असमान इलाब का इंडिकेटर है प्रिशिक्षार्थियो पूर प्रितियो गिता और एकाधिकारी दोनों को अगर हम मर्ज करके एक तीसरा डाइगराम बनाते हैं तो हम आपके सामने देखेंगे कि किस प्रकार ARM आउसत आगम वक्र है एकाधिकारी का LMRM वक्र एकाधिकारी का सीमान तागम वक्र है यहाँ पे AC और MC दोनों के लिए समान है क्योंकि लागत का structure दोनों ही प्रकार के फर्मों के लिए समान माना जा सकता है अगर हम देखते हैं कि दोनों ही प्रकार के फर्मों को समान लागत धाचे का सामना करना पड़ रहा है ऐसे स्थिति में हम दीर कालिन संतूलन पाते हैं कि पूर्प्रत्योगिता का वहां पर होगा जहां MCAC को इंटरसेक्ट कर रहा है यानि कि फर्म का अनुकूलतम आकार है इस स्थिति में आप देखेंगे कि अगर हम एक अधिकारी सही से हम कंपेर करेंगे तो हम पाएंगे कि संतूलन MCMR मोनोपोली का EM बिंदू पर होता है और EM बिंदू से अगर परपेंडिकुलर ड्रॉफ किया जाता है तो हम पाते हैं कि इसका ACAR से कम है यानि कि आउसत लागत आउसत आगम से कम है यानि कि ये ज़्यादा कीमत वसूल रहा है आउसत लागत से जबकि पूर्पतियोगी फर्म आउसत लागत और आउसत आगम उसकी कीमत और आउसत लागत दोनों बराबर है तो सामान लाग की सिति में अब हम यह देखते हैं कि पूर्ण प्रत्योगी फर्म चादा मात्रा कंप कीमत और कंम लागत पर बाजार में प्रस्तुत करने में सक्षम है अगर यह तुलना हम एक अधिकारी से करते हैं तो एक अधिकारी में कल्याड कारी कारियों की कमी पाई जाती है, जबकि पूर प्रतियोगिता में आप देखेंगे कि बस्तू क्रेताओं के लिए कम कीमत पर अधिक मात्रा में उपलग्द होती है, तो उत्पादक अथवा विक्रेता की दृष्टी से अगर देखा जाए, तो ए हाई अब हम देखते हैं उत्पादन बंद बिंदू की से कहते हैं, क्या अल्पकाल में हानी प्राप्त करने वाली फ़र्म उत्पादन को अल्पकाल में ही बंद कर सकती है, यदि हां तो कब, और यदि नहीं तो क्यों नहीं, यह एक रेखाचित राग में सामने हैं जिसमें हम तीन डाइग्राम की माध्यम से ऐसा दिखा रहे हैं रेखाचित नमबर एक में आप देखेंगे अगर उत्पादन को तत्काल बंद कर दिया जाए तो कुलहानी टी एफसी के बरावर होती है लेकिन अगर उत्पादन को चालू रखा जाता है तो कुलहानी जो है टी आर आप बस्तू को बेचने से प्राप्ट कर सकते हैं तो पहले लेखाचित में हम देखते हैं कि अगर उत्पादन को तत्काल बंद कर देती है फर्म तो आप देखेंगे जो और यलो कलर का एरिया है यह दोनों मिला कर उसे हानी हो रही है लेकिन अगर वो बस्तू का करने में सक्षम है ऐसे स्तिती में उसकी हानी जो है वो कम हो जाती है और आप खाली ब्राउन कलर का जो एरिया है वही उसकी हानी का इंडिकेटर है दूसरी स्तिती में हम देखते हैं चाहे वो उत्पादन को तत्काल बंद कर दे या उसको उत्पादन को जारी रखें दोनो बढ़कर के डबल हो जाती है और उसका मुख्य कारण किया है उतपादन बंदविंदू, वह बंदू होती है जिस बंदू पर बस्तू की कीमत उसकी आस्त परिवरतंसी लागत के समान हो जाती है ऐसे इस्तिति में वह उत्पादन जारी रखे या बंद कर दे दोनी अवस्था में उसको समान रूप में हानी होती है इसलिए यह उत्पादन बंद बिंदू कहता है हम यह निसकर्स निकाल सकते हैं कि उत्पादन बंद बिंदू वह बिंदू होता है जब अल्पकाल में एक हानी प्राप्त करने वाली फर्म अपने उत्पादन को बंद करने के लिए मजबूर हो जाती है यह हुए बिंदू है फर्म की बस्तु को बेच कर मिलने वाली कीमत उसकी आउसत परिवतन सी लागत के एवी सी के समान होती है जो की रेखाचीत नमबर 2 में दिया गया है तो इस क्लास में हमने आपको सबसे पहले तो एकाधिकारी और पूर्फ। पूर्टियोगता दिकाले मजब भीत तुल नात्म करें का धिन किया हमने आपको बताया है कि दोनों के मांगवक्र में भी अंतर है पूर्पृत्योगी फर्म का मांगवक एक्स-क्स के समाना नतर एक सीधी रेखा होता है जबकि एकाधिकारी का मांगवक बेलोजदार बाएं सिदाएं नीचे की और जुका होता है हमने आपको बताया कि संसाधनों का अनकूलतम प्रियोग पूर्पृत्योगिता में जैदा अच्छा होता है एकाधिकारी के तुलना में साथ ही हमने आपको बताया कि अलकाल में एक हानी प्राप्त करने वाली फर्म अपने उत्पादन को किस कब बंद करने के लिए त्यार हो जाती है आज की इस क्लास में इतना ही थैंक यू धन्यवाद